बिना कोई मशीन यूज़ किए हुए ही एक पेन की मदद से आपने कभी घर पर होममेड चाउमीन बनाया है? ऐसे ही कुछ छोटे छोटे useful tips शेयर करूँगी। उम्मीद करती हूँ ये tips आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा काम आएगा। तो चलिए आज का जो tips है हम देख लेते हैं। फास्ट जो tips है, हमारे घर में जो पुराना ब्रा होते हैं, कई बार हुक ख़राब हो जाते हैं, यूज़ नहीं करते हैं, फेंक देते हैं, लेकिन इसका जो फीता वाला हिस्सा है बहुत ही अच्छा रहते हैं, इसको हम यूज़ कर सकते हैं। किस तरीके से कई बार हमारा जो छतरी होते हैं ना, छतरी का जो हम ऑर्गेनाइज करके रखते हैं, फीता खराब हो जाते हैं, तो इस तरीके से रखने से बार-बार खुल जाते हैं छतरी। तो ब्रा का जो फीता है इसको हम इस तरीके से लगा सकते हैं। इसके हमें लगाने के लिए कोई भी गांठ लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। जो दोनों हिस्से में अंगूठा है उसके अंदर लगा देंगे। अगला जो tips है, हमारे घर में जो पेटीकोट हम पहनते हैं या इस तरीके का जो सलवार कमीज पहनते हैं ना, उसके अंदर जो डोरी है कई बार अंदर घुस जाते हैं और इसको बाहर निकलने में फिर से हमें निकल कर इसको डोरी डालना पड़ती है। तो एक कैंची ले लीजिएगा, पहले आप देख लीजिएगा कहाँ पर डोरी अंदर घुसे हैं, फिर कैंची को अंदर डालकर इस तरीके से खींचेंगे ना, आपको डोरी फिर से लगाना नहीं पड़ेगा, आसानी से बाहर निकल पाएंगे। फिर डोरी में ऊपर वाला साइड गांठ लगा दीजिएगा तो डोरी अंदर नहीं जा पाएगा। अगला जो tips है, इस तरीके का जो कपड़ा धोने वाला ब्रश हम यूज़ करते हैं ना, कई बार इतना ज़्यादा धार रहते हैं, कपड़े को क्लीन करेंगे कपड़ा बहुत ही जल्दी फट जाते हैं। धार को कम करने के लिए आप एक आयरन को गर्म करके इस तरीके से आयरन के ऊपर घिसेंगे ना, तो देखिएगा एकदम से स्मूथ हो जाएगा, कपड़े भी क्लीन हो जाएगा। नहीं तो और एक काम कर सकते हैं, थोड़ा सा ब्रश के ऊपर नेल पॉलिश इस तरीके से लगा दीजिएगा, तो भी देखिएगा आपका ब्रश स्मूथ हो जाएगा और आसानी से कपड़े को आप क्लीन कर पाएंगे, फटेगा नहीं कपड़ा। हमारे घर में जो इस तरीके का रेज़र हम यूज़ करते हैं, एक दो बार यूज़ करने के बाद भी ना वो रेज़र धार ख़त्म हो जाते हैं। रेज़र को इस तरीके से आप घिसेंगे ना कॉसबाइट के ऊपर, नए जैसा कॉसबाइट ज़रूर लीजिएगा। इस तरीके से घिसने से देखिएगा जो धार है वापस चला आएगा, फिर से आप इसको यूज़ कर पाएंगे। जो नए वाला ब्रा हम खरीदते हैं, कई बार देखा जाते हैं हम मोटा हो जाते हैं या पतला होते हैं, ब्रा हमें फिटिंग्स नहीं होते हैं और ये ब्रा जो है बेकार हो जाते हैं। अगर आप ज़्यादा मोटा हो गए हैं तो ले लीजिए एक सेफ्टी पिन। ब्रा का जो हुक वाला घर है उस पार्ट में सेफ्टी पिन को एकदम से कॉर्नर से लगा दीजिएगा। फिर आप इस तरीके से हुक लगाएंगे ना तो आपका जो ब्रा एकदम से टाइट हो हो जाता था वो एकदम से लूज़ हो जाएगा, फिर से आप इसको यूज़ कर पाएंगे। अगर आप ज़्यादा पतला हो गए हैं तो आप मेजरमेंट कर लीजिएगा, आपका कितना ज़्यादा आपका ढीला हो रहा है उस हिसाब से सेफ्टी पिन लगाकर फिर से आप इस ब्रा को यूज़ कर पाएंगे। आपको बेकार समझकर ब्रा को फेंकना नहीं पड़ेगा। ज़रूर आप भी ट्राई करके देख सकते हैं। अगला जो tips है, हमारे घर में इस तरीके का जो सिल्वर का ज्वेलरी होते हैं ना, कई बार काला हो जाते हैं, क्लीन करने के लिए ज्वेलरी शॉप लेकर जाते हैं, बहुत ज़्यादा पैसा लग जाते हैं। इसके लिए एक काम कीजिएगा, थोड़ा सा टूथपेस्ट पुराने ब्रश की मदद से बढ़िया तरीके से घीस लीजिएगा इस तरीके से। इससे सारे गंदगी धूल मिट्टी क्लीन हो जाएगा, सिल्वर का जो ज्वेलरी है नए जैसा चमक आ जाएगा। इस तरीके से एक दो सेकंड घिसने के बाद मैं नॉर्मल पानी की मदद से आप लोगों को क्लीन करके दिखा रही हूँ। पहले कितना ज़्यादा कालापन था, अब देखिए एकदम से नए जैसा चमक आ गया है और हमारा पैसे भी बच गया है, ज्वेलरी शॉप लेकर जाने ज़रूरत नहीं पड़ेगा। इस तरीके का जो बेसिन होता है, कई बार एकदम से गंदगी हो जाते हैं, टैप में बहुत सारे दाग आ जाते हैं, निशान। इसके लिए थोड़ा सा आप कोलगेट ले लीजिएगा, फिर नॉर्मल एक कॉस्बाइट की मदद से इस तरीके से घिसेंगे ना तो देखिएगा आपका जो बेसिन है, बेसिन का जो टैप है एकदम से नए जैसा क्लीन हो जाएगा। कोई देखकर बता ही नहीं सकता ये बहुत साल पुराना है। आप देखिएगा कितना सुंदर हमें रिजल्ट मिला है। छोटा सा tips है, ज़रूर आप भी ट्राई कीजिएगा, फ़ायदा मिलेगा। अगला जो tips है फ्रेंड, इस तरीके का जो बोतल होते हैं, मैंने ऊपर वाला हिस्सा काट लिया है, बोतल के ढक्कन को छोटा सा हमें इस तरीके से छेद करना पड़ेगा। फिर हम क्या करेंगे फ्रेंड, मैंने पुराना एक कॉस्बाइट ले लिया है। देखिए इस तरीके का कॉस्बाइट जो होता है स्टील का कॉस्बाइट एकदम से गुठली बन जाते हैं, ज़्यादा दिन तक नहीं चलती है। इसके लिए आप इस तरीके से एक डोरी अंदर डाल दीजिएगा। फिर इस डोरी को हमें क्या करना होगा, ढक्कन में नहीं, पहले बोतल के हिस्से में डालकर फिर ढक्कन में इस तरीके से लगाना होगा। फिर ढक्कन बंद कर देंगे और डोरी में इस तरीके से गांठ लगा देंगे। देखिए इस तरीके से इसको हम किसी भी जगह पर हैंग करके रख पाएंगे तो कॉस्बाइट बहुत ही जल्दी सूख जाएगा। और इसको अगर हम इस तरीके से बर्तन क्लीन करेंगे तो हाथ में भी हमारा खरोच नहीं आएगा और क्लीन करने में भी आसान हो जाएगा। अगला जो tips है, फिर से मैं पुराना एक बोतल ले लिया है। फिर क्या करेंगे, बोतल के और एक ले लिया है पेन, पेन के ऊपर वाला हिस्सा। बोतल के ढक्कन को इस तरीके से पेन के ढक्कन के माप लेकर छेद करना पड़ेगा। फिर पेन के ऊपर वाला हिस्सा हम इस तरीके से डाल देंगे। देखिए, फिर बोतल में हम लगा लेंगे। मैंने यहाँ पर ले लिया है आटा, जो वाइट वाला आटा मिलता है ना, वही आटा ले लिया है। उसके अंदर थोड़ा थोड़ा पानी देकर हमें एक पतला सा बैटर यहाँ पर बनाना होगा, बैटर इस तरीके से। और बैटर को ज़्यादा पतला भी नहीं, ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं। एक कप आटा में मैंने यहाँ पर डेढ़ कप पानी यूज़ किया है। देखिए बैटर जो है रेडी हो गया है। किस तरीके से हम जानेंगे बैटर परफेक्ट हुआ है या नहीं, इस तरीके से लाइन खींचिएगा चम्मच का, आपस में नहीं मिलेगा। फिर जो बोतल हमने रेडी किए थे उसके अंदर बैटर को हमें डालना पड़ेगा। फिर ढक्कन बंद कर देंगे। मैंने एक तवा गरम करके ले लिया है। आसानी से फ्रेंड इस तरीके से हम घर पर नूडल्स बना सकते हैं आटा वाला। और एक दो सेकंड में ही ये एकदम से जो फ्राई पैन से निकल आएगा। देखिए, और ज़्यादा मत गरम कीजिएगा फ्राई पैन, नहीं तो इसका कलर चेंज हो जाएगा। और कम समय में आप इस तरीके से बच्चों लोगों को घर पर ही नूडल्स बनाकर दे सकते हैं, जो खाने में भी बहुत ही अच्छा लगता है और घर का चीज़ है, बच्चे भी कम बीमार पड़ेंगे। देखिए, देखने में एकदम से मार्केट जैसा आपको लगेगा, जब हो जाएगा तो और भी ज़्यादा ये पतला लगेगा देखने में। ज़्यादा टाइम भी आपको नहीं लगेगा फ्रेंड, तो ज़रूर आप भी ट्राई करके देख सकते हैं। उम्मीद करती हूँ ये छोटा सा tips आप लोगों को काम आएगा। इस तरीके से मेरा जो पूरा बैटर है मैं इस तरीके से चाउमीन बना लेंगे। देखिए रेडी हो गया है। कितना सुंदर चाउमीन हम बना सकते हैं घर पर बिना मशीन यूज़ किए हुए। अगला जो tips है, रात को टाइम कई बार सिंक से पाइप से छोटे-छोटे कीड़े मकोड़े आने लगता है जो घर को गंदा कर देते हैं। इसके लिए आप ले लीजिएगा थोड़ा सा मिर्च पाउडर, लाल मिर्च पाउडर। हफ्ते में एक दो बार ये tips करेंगे तो कभी भी कीड़े मकोड़े चींटी नहीं रहेगा आपका पाइप में। फिर एक टूटा हुआ कप इस तरीके से आप डालकर बेसिन को बंद कीजिएगा। कई बार हम सिलाई करने जाए, मोटा जगह पर सिलाई करने में तकलीफ़ होती है, सुई जो है जंग लगा हुआ है तो हम किस तरीके से जंग लगे हुए सुई से सिलाई कर सकते हैं। इस तरीके का जो स्टील का स्क्रबर होते हैं ना हमारे सभी के घर में, मैंने ले लिया है। इस तरीके से घिसेंगे, अगर जंग लगा हुआ है तो आसानी से निकल जाएगा।
इस तरीके से जो नए वाला स्क्रबर होते हैं वो भी ले सकते हैं। फिर आप कोई भी मोटा जगह जंग लगे हुए सुई से सिलाई कर पाएंगे, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। फ्रेंड, अच्छे लगे tips ज़रूर आप भी ट्राई करके।